Very very sweet morning dear viewers संधी प्रकरण के अंतरगत संधियों के समुचित ग्यान के लिए आवशक है कि 14 माहेश्वर सूत्र तथा 42 प्रत्यहारों का संख्षेप में ग्यान कर लेना चाहिए पानेवी की आराधना से प्रसंद होकर भगवान शंकर ने अपना डमरू 14 बार वजाया जिसमें से 14 प्रकार के धोनी सम्हों निगले जो की 14 माहेश्वर सूत्र कहलाए जिने हम इंगलिश में शिवा सूत्र भी कहते हैं ये माहेश्वर सूत्र ही संस्कृत व्याकरण की आधार भित्ती है इनहीं से निर्मित प्रत्याहार रूपनी संग्याओं की सहायता से महरेशी पानीनी ने सूत्रों का प्रणयान करके अत्यल्प अर्थाद वेरी शॉर्ट और इस्पष्ट यनि क्लेर शब्दों में समग्र व्याकरण नियमों को सहज तथा सरल रीती से प्रस्तुत कर दिया है डियर व्यूवर्स मैं शालेनी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने सैक्षिक एवम ग्यान वर्धक चैनल ग्यान के मोधी में डियर व्यूवर्स आएए एक नजर डाल लेते हैं चितुर्देश माहिश्वर सूत्र पर अर्थात 14 शिवा सूत्रों पर डियर व्यूवर्स इन 14 माहिश्वर सूत्रों में से प्रथम 4 सूत्र अच अर्थात सौरों के बोधक हैं और 5 से लेकर 14 तक 10 सूत्र हल अर्थात व्यंजनों के बोधक हैं इन सूत्रों की सहायता से कम शब्दों में अधिक से अधिक बात कही जा सकती है इन सूत्रों की पूरी वर्ण माला इस प्रकार परस्तुत की गई है स्वर अ-ई-उ-री-लरी-ए-ो-अ-ए-आ अंतस्त य, व, र, और ल, वर्ग के पंचम वर्ण कौन-कौन से हैं न, म, न, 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 न वर्ग के चतोर्थ वर्ण कौन-कौन से हैं जो चोथे नंबर पर आते हैं ज, भ, घ, ध, ध, ध वर्ग के त्रेतिय वर्ण कौन-कौन से हैं जो तीसरे नंबर पर आते हैं ज, ब, ग, ड, द वर्ग के द्रेतिय वर्ण कौन-कौन से हैं जो तूसरे नंबर पर आते हैं ख, फ, छ, ठ, ध और वर्ग के प्रिथम वर्ण कौन-कौन से हैं जो पहले नंबर पर आते हैं च, ट, त, क, प अब वर्ण के ओश्म वर्ण कौन-कौन से हैं उश्म वर्ण क्यों कहे जाते हैं? क्योंकि इनका उचारण करने पर हमारे मुह के अंदर कुछ उश्मा उत्पन्न होती है जैसे श, स, स, ह डियर व्यूवस इस प्रकार प्रथम चार सूत्रों में नौ वर्ण स्वर हैं, शेश, तेंटी स्वर्ण व्यंजन हैं इने प्रत्याहार कहते हैं, प्रत्याहार क्या होता है? विस्त्रित वर्ण समुदाय का संक्षेपी करण ही प्रत्याहार कहलाता है प्रत्येक प्रत्याहार केवल दो वर्णों से मिलकर बनता है, इसका निर्मान माहेशर सूत्रों से ही होता है इन प्रत्याहारों की संख्या 42 है माहेश और सूत्रों के अंतिम हलन्त वर्ण को छोड़ कर 42 वर्ण शेश रहते हैं ये संसकत वर्ण माला के वर्ण है अधिक से अधिक किसी प्रत्याहार में 42 वर्ण हो सकते है इन वर्णों में से कोई वर्ण प्रत्याहार का आदि वर्ण तथा सूत्रों में से अंतिम हल वर्ण प्रत्याहार का अंतिम वर्ण होता है जिय व्यूवस महरशी पाणनी के व्याकरण में इन 42 प्रत्याहारों का परियोग मिलता है ये प्रत्याहार इस प्रकार है ओम्भूर्भुवस्वः तत्स्वितुर्वरेन्यु भर्गोदेवास्यधीमही धीयोयोनः प्रचोदेयाद ओम्भूर्भुवस्वः तत्स्वितुर्वरेन्यु भर्गोदेवास्यधीमही धीयोयोनः प्रचोदेयाद ओम्भूर्भूवस्वः तत्स्वितुर्वरेन्यु भर्गोदेवास्यधीमही दियर विवस्व इन प्रत्यहारों की सहायता से संधीकारे भलीभाती किया जा सकता है Dear viewers, आज के लिए इतना ही, हम जल्द ही मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए प्रकरण के साथ तब तक के लिए अपना खूब ख्याल रखिए आप सभी की सफलता की मंगल कामना के साथ मैं शालिनी विदा लेती हूँ अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें और हाँ, बेल आइकन को दवाना बिल्कुल न भूले ताकि मेरे हर एक नए वीडियो के आने की जानकारी आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके थांक यू